सो हाई एवरीवन, स्वागत है आपका एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के अंदर। और गाइज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं how to get scholarship in Aakash institute. कैसे आप लोग Aakash Institute के अंदर Scholarship ले सकते हैं। और ये वीडियो डिटेल वीडियो होने वाला है, हम लोग एक भी पॉइंट को मिस नहीं करने वाले हैं। जो भी Scholarship रिलेटेड पॉइंट्स होते हैं सारे डिटेल्स को हम कवर करने वाले हैं। आगे बढ़ने के पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो do subscribe the channel right now, क्योंकि इस तरह के Scholarship रिलेटेड वीडियोज़ हमारे चैनल पर आपको मिलते रहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, Aakash Institute के अंदर बहुत सारे Scholarship एग्जाम्स होते हैं, उसके पहले ही बहुत सारे फॉर्म्स ऑफ Scholarship होते हैं। पहला तो ये कि आपको कैश रिवॉर्ड मिलते हैं किसी एग्जाम्स के थ्रू, आप जितना स्कोर करोगे उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे कैश रिवॉर्ड मिलते हैं। वो थाउजेंड में हो सकता है, लैक्स में हो सकता है, वो आपके स्कोर पे डिपेंड करता है। दूसरा, जो भी स्कोर करते हैं एग्जाम के अंदर उसके अकॉर्डिंग आपके ट्यूशन फी में उतना आपको डिस्काउंट देखने को मिलता है। वो डिस्काउंट नाइन्टी परसेंट हो सकता है, हंड्रेड परसेंट हो सकता है, वो अलग अलग एग्जाम्स के थ्रू। कौन कौन से वो एग्जाम्स है अभी आगे हम लोग डिस्कस भी करेंगे। तीसरा है मेरिट के बेसिस पे, यानी कि लास्ट एग्जाम में जो भी आपने स्कोर किया होगा उसके बेसिस पे आपको Scholarship दी जाती है, कोई आपको यहाँ पे एग्जाम अटेम्प्ट नहीं करना होता है। तो ये कुछ फॉर्म्स ऑफ Scholarship होते हैं जो कि Aakash Institute के अंदर आपको दी जाती है। अब लास्ट एग्जाम के अंदर कितना परसेंट आप स्कोर किए होंगे तो कितना परसेंट Scholarship मिलेगा, या फिर एक्चुअल में कितना परसेंट आप एग्जाम्स में जो भी यहाँ पे एग्जाम्स होते हैं उसमें कितना स्कोर करेंगे तो कितना Scholarship मिलेगा, अभी आगे हम लोग उसको भी डिस्कस करेंगे। आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिए। उसके पहले हम लोग यहाँ पे अब बात करते हैं कौन कौन से एग्जाम्स होते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला होता है एंथी, यानी कि Aakash national talent hunt exam. अभी रिसेंटली ये कंडक्ट हुआ है 2023 में, ये in the month of October होता है, हर साल ये कंडक्ट होता है। I think hundred या फिर टू हंड्रेड रुपीज़ का रजिस्ट्रेशन फी होता है। इसमें जो है अगर आप लोग सेवन से लेकर के ट्वेल्थ स्टडिंग और पास आउट स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, और एंथी के थ्रू आपको जो भी स्कोर करेंगे उसके बेसिस पे आपको कैश रिवॉर्ड यहाँ पे अवार्ड किए जाते हैं। साथ ही पाँच दिन का फ्री साइंस एक्सपीडिशन एक ट्रिप होता है, वो भी आपको इनकी ओर से कंप्लीट एक्सपेंसेस उसका आपको दिए जाते हैं। ठीक है, तो ये जो है यहाँ पे बेनिफिट्स हो जाता है एंथी के अंदर। दूसरा दोस्तों यहाँ पे एग्जाम होता है एक iACST, यानी कि instant admission cum scholarship test. इसमें आपको कोई कैश प्राइज नहीं मिलता है, जो भी आप लोग स्कोर करते हैं उसके बेसिस पर ट्यूशन फी के अंदर Scholarship अवार्ड किए जाते हैं। अब iACST के अंदर होता है 90% आपको Scholarship मिलेगा, लेकिन एक्चुअल में 90% Scholarship नहीं मिलता है। यहाँ पे थोड़ा मिसकॉन्सेप्शन हो जाता है स्टूडेंट्स के बीच। वहाँ पे लिखा होता है 90% Scholarship इन ट्यूशन फी। अब एक होता है ट्यूशन फी और दूसरा होता है टोटल फीस, यानी कि ट्यूशन फी जो भी आपका स्टडी का हो गया वो फीस, और ट्यूशन फी के अलावा भी कुछ फीस होता है, जैसे कुछ प्रोसेसिंग फी हो गया, स्टडी मटेरियल फी हो गया, अदर देन बहुत सारा फीस यहाँ पे इंक्लूड होता है ट्यूशन फी के अंदर, जो कि अप टू ट्वेंटी के थर्टी के यहाँ पे जाता होगा, वो मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन ट्यूशन फी के अलावा बहुत सारे फीस होते हैं जो कि सारा टोटल फी में इंक्लूड होता है। तो जो भी आप स्कोर करते हैं iACST के अंदर वो ट्यूशन फी में आपका Scholarship मिलता है, वो आपका टोटल फी के अंदर नहीं मिलता है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखें। हमेशा स्टूडेंट्स के बीच ये मिसकॉन्सेप्शन होता है कि नाइन्टी परसेंट स्कोर करने के बाद भी इतना ज़्यादा फी पे करना पड़ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जो ट्यूशन फी है उसमें आपको नाइन्टी परसेंट मिला है, बाकी रेस्ट फी है वो आपको पे करना होगा। तो iACST के थ्रू अगर आप लोग आठवीं से लेकर के बारहवीं तक में स्टडी कर रहे हैं या फिर पास आउट है तो आप लोग इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। अभी फिलहाल इसका रजिस्ट्रेशन ओपन है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इसका रजिस्ट्रेशन होता है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको रजिस्ट्रेशन लिंक मिल जाएगा, डिटेल वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा iACST के ऊपर। एक और Scholarship होता है आकाश नेस्ट, यानी कि नेशनल एंट्रेंस Scholarship Test करके इसका पूरा नेम है।
इसमें अगर आप लोग टेंथ से लेकर के ट्वेल्थ में है, स्टडी कर रहे हैं या फिर पास आउट है तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मेडिकल, इंजीनियरिंग और फाउंडेशन कोर्सेज के लिए होता है ये, और इसके थ्रू ये आपको 90% Scholarship हो गया और कैश रिवॉर्ड भी आपको इसके थ्रू अवॉर्ड किए जाते हैं। एक और Scholarship होता है आकाश स्पार्क करके, इसमें भी अगर आप लोग सेवन से लेकर के टेंथ स्टडिंग है तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। 90% इसके थ्रू Scholarship मिलता है सभी कोर्सेज के लिए, लेकिन इसमें कोई कैश प्राइज नहीं मिलता है। तो इन होल आपको एंथी और नेस्ट में आपको कैश प्राइज दिए जाते हैं। बाकी सारे अदर स्कॉलरशिप्स में जो भी हमने डिस्कस किया उसमें आपको जो भी आप स्कोर करते हैं उसके बेसिस पे आपको फीस में डिडक्शन आपको अवॉर्ड किए जाते हैं। अब देखिए मैं आपको स्क्रीन पे एक चार्ट शो कर रहा हूँ, ये है ACST और एंथी का। टोटल छह स्कॉलर्स को यहाँ पे डिवाइड किए गए हैं, platinum scholar A, platinum scholar B, diamond scholar A and B, gold scholar A and B और सिल्वर स्कॉलर। इसमें अगर आप लोग एग्जाम के अंदर 90% आप लोग स्कोर करते हो ACST या फिर एंथी के अंदर तो आपको 65% ट्यूशन फी में मिलेगा Scholarship. अगर आप वही 80% स्कोर करोगे तो 45% आपको Scholarship मिलेगी, 70% स्कोर करोगे तो 35% Scholarship मिलेगी। यानी कि जो भी आपका ट्यूशन फी होगा उसमें इतना परसेंट आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। एज सेम है अगर आप लोग 30% स्कोर करोगे तो 10% आपको ट्यूशन फी के अंदर डिस्काउंट अवॉर्ड किए जाएंगे। ये हो गया टू ईयर प्रोग्राम के लिए और वन ईयर कोर्सेज के लिए भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एज सेम है। ये हो गया इंजीनियरिंग और मेडिकल के लिए था ऊपर। वही अगर आप लोग एट एंड नाइन में एडमिशन लेना चाहते हैं Aakash Institute के अंदर तो आपके मेरिट बेस्ड भी आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। आप लोग पे डिपेंड करता है कि आप एग्जाम के थ्रू Scholarship लेना चाहेंगे या फिर लास्ट एग्जाम में आपने स्कोर किया हुआ उसके बेसिस पे। तो अगर आपने ए वन ग्रेड सारे सब्जेक्ट्स में हासिल की है या फिर 95% मार्क्स है मैथ्स एंड साइंस में इन क्लास एट एंड नाइन्थ, या फिर आपने फर्स्ट रैंक हासिल किया है स्कूल लेवल पे, तो आपको 30% Scholarship अवॉर्ड किए जाएंगे ट्यूशन फी में। वही आपने सेकंड, थर्ड या फिर फोर्थ रैंक स्कूल लेवल पे हासिल किया है तो 20% आपको Scholarship अवॉर्ड किए जाएंगे। टेंथ और ट्वेल्थ की बात करें तो लास्ट एग्जाम यानी कि नाइन्थ और टेंथ में 95% आपने स्कोर किया हुआ है या फिर 90% आपके एग्रीगेट मार्क्स है पीसीएम में बोर्ड एग्जाम के अंदर, तो 40% आपको ट्यूशन फी में Scholarship अवॉर्ड किए जाएंगे। वही अबव 90 और लेस देन 95% मार्क्स है तो 30%, वही अबव और इक्वल टू 85% मार्क्स है 20% आपको Scholarship दी जाएगी ट्यूशन फी के अंदर। तो I hope अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि कैसे Aakash Institute के अंदर Scholarship का डिवीजन होता है और कैसे Scholarship डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं, कितना परसेंटेज आप लाते हैं तो कितना परसेंट आपको Scholarship मिलेगा ट्यूशन फी के अंदर, टोटल फी क्या है, ट्यूशन फी क्या है, बाकी कौन कौन से वो एग्जाम्स है जिसके थ्रू आप लोग Aakash Institute के अंदर एडमिशन ले सकते हैं Scholarship के साथ, किसमें आपको कैश प्राइज मिलेगा, किसमें आपको परसेंटेज Scholarship मिलेगा, जिससे आपको ट्यूशन फी में डिडक्शन देखने को मिलेगा। तो ये सब सारे डिटेल्स हम लोगों ने इस वीडियो में कवर किया। बाकी दोस्तों इंस्टेंट एडमिशन को Scholarship Test का रजिस्ट्रेशन अभी भी ओपन है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डिटेल वीडियो और रजिस्ट्रेशन लिंक मिल जाएगा, चेकआउट कर सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं तक रखते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से एक लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।